हनुमान गरही अजोध्या ये वही अस्थान है जब भगवान स्री राम लंका विजय के बाद माता सीता के साथ हनुमान जी के साथ अजोध्या आये थे तो हनुमान जी को यहां कपे रहने की अनुमती दी गई थी इसको हनुमान गरी बोलते हैं हनुमान टीला करते हैं यहां पे अब एक विसाल मंदिर बनी हुई है यहां पर भगतों के लिए 76 रियां चलके जाना होता है फिर भगवान हनुमान जी का दर्शन होता हनुमान जी भगवान संकर का रुद्रा अवतार थे यहां पर दो बातें परमुक है जो भगवान राम जी ने कहे थे हनुमान जी के लिए और दूसरा ये अथर बेद में भी ये बातों का उलेक है जो बेदवियास जी ने लिखे थे दौपर में पहली बात एक ही जो भी अजोध्या में आएंगे पहले हनुमान जी का दर्सन करेंगे फिर राम लला क दर्सन करेंगे और दूसरी बात हनुमान जी चिरंजीव तो धरती पे लोग कल्यान के लिए कलजुक के अंतक रहेंगे ऐसा भगवान राम ने कहा था और इस मंदिर में हनुमान चलिशा की चौपाईयां दिवारों में लिखी हुई है और इस मंदिर के प्रांगन में माता अंजनी का और के गोद में भगवान हनुमान जी बैटे हैं ऐसी मुर्तियां बनी हुई है बड़ी महिमा हैं इस मंदिर की तो कभी भी अजुद्या जाईए पहले हनुमान जी का दर्सन कीजे फिर राम लला का दर्सन कीजे वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर करें